हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे waaree renewables की। सबसे पहले तो उसका जो आईपीओ है waaree energies का, जिनको भी अलॉटमेंट हुआ है उनको कॉन्ग्रेचुलेशन, अच्छे रिटर्न मिलने की संभावना रह सकती है। और यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये के आसपास की क्लोजिंग रही, इसके अंदर ढाई परसेंट की गिरावट के साथ बंद रहा। आगे कहाँ तक जा सकता है उसके ऊपर एनालिसिस करेंगे। अगर आप इसकी आपकी अगर इसके अंदर होल्डिंग है तो इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। लॉन्गर टर्म की बात करें तो एक अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है, लेकिन ये शॉर्ट टर्म में वॉलेटिलिटी रह सकती है। अब यहाँ पर हम देखते हैं आगे। सबसे पहले तो जो है आज जो है ये एएसएम की लिस्ट के अंदर जो है स्टेज थ्री के अंदर दिखाई दे रहा है, लेकिन ये चीज़ यहाँ पर पॉजिटिव दिख रही है क्योंकि ये पहले स्टेज फोर के अंदर था। लेकिन कई बार ऐसा भी हुआ है कि जब वीकेंड होता है, ये छुट्टी का दिन होता है, तब जो है थोड़ी सी ये स्टेज का जो नंबर होता है वो चेंज हो जाता है। असली खबर जो है वो सोमवार को पता चलेगा। I think मुझे ऐसा लग रहा है कि स्टेज थ्री में आ चुका होगा, because कि अभी क्या हुआ है कि थोड़ी सी वॉलेटिलिटी जो है वो थोड़ी सी कम हुई है, तो शायद इस वजह से जो है स्टेज फोर से स्टेज थ्री में आया है, लेकिन असली पता सोमवार को चलेगा। ओवरऑल अगर देखें, अगर ये स्टेज थ्री में आ चुका है तो अच्छी ये खबर रह सकती है। उसके बाद क्या होता है कि इसका जो सर्किट लिमिट अभी कब से ये पाँच परसेंट का है वो चेंज हो सकता है, बढ़ सकता है, दस परसेंट हो सकता है। खैर फिलहाल हम आगे बात करते हैं। पंद्रह मिनट का चार्ट अगर हम देखें तो यहाँ पर सवेरे से ये गिरावट थी, बाजार के अंदर ही गिरावट थी आज, इसी वजह से इसके अंदर गिरावट थी, ये चीज़ यहाँ पर लग रही है। लेकिन अच्छी चीज़ रही कि चौदह सौ पचास के आसपास सपोर्ट लिया, फिर पूरे दिन यहाँ पर ये घूमता रहा। आखिर में रिकवरी देने की कोशिश की लेकिन रिकवरी आ नहीं पाई और वॉल्यूम कल से मुकाबले थोड़ा सा ज़्यादा था, ये चीज़ यहाँ पर अच्छी दिख रही है। ओवरऑल अगर देखें यहाँ पर वीकली चार्ट के ऊपर, क्योंकि ये हफ्ता पूरा हुआ है, तो यहाँ पर भी ये जो रेंज है नीचे की, यहाँ पर भी एक अच्छा सपोर्ट इसके जो है जब भाग रहा था इसके अंदर कंसोलिडेशन हुआ था, फिर ये जब गिरावट आई थी तब भी इसके अंदर यहाँ पर अच्छा कंसोलिडेशन हुआ था। और ये रेंज है नीचे में तेरह सौ रुपये के आसपास का सपोर्ट, वहाँ पर एक इसने सपोर्ट लिया था। और ऊपरी लेवल अगर देखें तकरीबन तकरीबन जो है पंद्रह सौ, साढ़े पंद्रह सौ के आसपास, तो ये एक रेंज जो है एक अच्छा खासा मतलब कि सपोर्ट का काम कर सकते हैं। अभी इसी रेंज के अंदर आ चुका है, तो ज़्यादा से ज़्यादा तेरह सौ रुपये के आसपास शॉर्ट टर्म की बात करें तो वहाँ पर इसको अच्छा सपोर्ट मिल सकता है। शॉर्ट टर्म की हम बात कर रहे हैं। वीकली चार्ट के ऊपर जब हम इसको देखते हैं तो यहाँ पर भी निचली लाइन इसकी तेरह सौ रुपये के आसपास है। अभी ये लेवल ज़्यादा दूर है नहीं, लेकिन फिलहाल हम इस लेवल की बात नहीं करेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा दूर है, अभी दो सौ रुपये की दूरी है। उससे पहले भी इसको सपोर्ट मिल सकता है, इससे पहले इसके अंदर बाउंस बैक आ सकता है। और तेज़ी की बात करें तो वो तो ये जब सत्रह सौ को पार करता है तब वो स्ट्रेंथ वापस आ सकती है, ऐसा लग रहा है, क्योंकि इसकी मिडल लाइन वीकली चार्ट के ऊपर भी वहाँ पर है बोलिंजर बैंक की, और डेली चार्ट के ऊपर भी इसकी मिडल लाइन बोलिंजर बैंक की वहीं पर है सत्रह सौ के आसपास। बस ये लेवल पार हो जाए फिर ये उन्नीस सौ से दो हज़ार तक जाने की संभावना रह सकती है। और डेली चार्ट के ऊपर निचली लाइन जो पंद्रह सौ के आसपास है वहाँ पर पहुँच चुका है। इसी वजह से एक तो जो है यहाँ पर एक बाउंस बैक की संभावना रह सकती है, साथ साथ बाजार के अंदर भी बाउंस बैक की संभावना रह सकती है। और इसका आर एस आई चौंतीस के आसपास आया है, लेकिन ये भी ना बोले इससे पहले जब इसके अंदर अगर देखें तो जब आईपीओ की खबर नहीं थी तब ये तीस से भी नीचे पहुंच चुका था।
तब ज़्यादा थोड़ी सी गिरावट आई थी, उसके बाद ये बाउंस बैक आया था यहाँ पर और यहाँ पर। तो ओवरऑल अगर देखें इसके सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन हम देख लेते हैं, चौदह सौ नब्बे का प्राइस है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि सोमवार को बाजार के अंदर भी जो है, सोमवार या मंगलवार को निफ्टी के अंदर बाजार के अंदर अगर देखें तो बाउंस बैक की संभावना रह सकती है। और उसके बाद देखें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर भी बाउंस बैक की संभावना रह सकती है। सो ओवरऑल अगर देखें इसके सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन हम देख लेते हैं जो कि काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। चौदह सौ नब्बे का प्राइस है। पहला सपोर्ट एरिया जो इसका दिख रहा है एकदम से ये यही लेवल यानी कि चौदह सौ अस्सी के आसपास का, यहीं से भी बाउंस बैक आ सकता है। उसके नीचे जो है ये आज का जो लो है वहाँ से एक इसको सपोर्ट मिल सकता है यानी कि चौदह सौ पचास। और उसके नीचे थोड़े से दूर के सपोर्ट की बात करें तो तेरह सौ अस्सी से लेकर तेरह सौ रुपये के आसपास का जोन, तो ये थोड़े से दूर के सपोर्ट और ये नज़दीकी सपोर्ट इसके दिख रहे हैं। रजिस्टेंस की बात करें, बाउंस बैक आता है तो पहला इसका रजिस्टेंस एरिया नज़दीकी रजिस्टेंस जो दिख रहा है तकरीबन तकरीबन पंद्रह सौ पचास के आसपास का जोन। अगर ये लेवल पार हो जाता है तो उसके बाद सोलह सौ बीस, और ये लेवल पार हो जाता है तो फिर वो हमने देखा जैसे कि सत्रह सौ रुपये के आसपास का जोन, सत्रह सौ से सत्रह सौ बीस का जोन, सत्रह सौ सत्रह सौ बीस को पार करता है, फिर इसके अंदर एक अच्छी तेज़ी की संभावना रह सकती है, फिर ये दो हज़ार तक भी जाने की संभावना इसकी रह सकती है। बाकी नज़दीकी रजिस्टेंस इसके ये दिख रहे हैं, तो इन सभी सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर नजर रख सकते हैं। कल अगर हो सकेगा तो इसके ऊपर वापस हम चर्चा करेंगे वीकली चार्ट के ऊपर भी। और अब जल्द ही इसका क्वार्टर टू के रिजल्ट की डेट आ सकती है, अब तक नहीं आई लेकिन आने वाले समय में एक से दो दिन में मुझे ऐसा लग रहा है कि वो आ सकती है। और अगले महीने की शुरुआत में इसके क्वार्टर टू के रिजल्ट आ सकते हैं। तब एक होप के चलते भी अगर बाजार के अंदर स्टेबिलिटी रही तो एक स्ट्रेंथ देखने को मिल सकती है, एक बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। सो कल वापस से चर्चा करेंगे। तो अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ साथ अगर आपको कुछ ऑनलाइन खरीदी करनी है, बाइंग करनी है, तो नीचे के कुछ प्रोडक्ट्स है उसको आप चेक कर सकते हैं। ये प्रोडक्ट भले ही ना खरीदे लेकिन आप चेक कर सकते हैं, कुछ दूसरी भी चीज़ खरीदनी है तो वहाँ से आप खरीद सकते हैं अपनी मर्जी से। सो आज के वीडियो में इतना ही। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.